जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SG STUDY पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Indian navy MR SSR exam 2023 के बारे में दोस्तों। और आप लोग ये देख रहे हो कि बिना Exam दिए ही पास होंगे हज़ारों बच्चे, एकदम रियल बात है। क्यों होंगे पास, कैसे होंगे पास, उसका भी आप लोगों को रीज़न बताऊंगा मेरे भाई। और बात करते हैं मेरे भाई कि इन लिस्ट में आपका नाम है या नहीं है, ये जानने के लिए आप लोगों को वीडियो को पूरा देखना होगा। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा जो कि इंडियन Navy MR और SSR का फॉर्म फिलअप किए हैं और इस बार Exam देने जाने वाले हैं। चलिए बात करते हैं। सबसे पहले देखो, सारे बच्चे तो पास नहीं होंगे, जिनके पास एक चीज़ होगा वही बच्चे पास होंगे। उससे पहले बात कर लेते हैं कि जिन बच्चे के अगर पास वो चीज़ नहीं होता है फिर उनको तो Exam देना है मेरे भाई, ठीक है, उनको Exam देकर पास होना पड़ेगा, लेकिन उनको Exam देकर जिनके पास है उनको Exam देना नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जिनको Exam देना है उनके लिए कितना नंबर चाहिए Exam पास होने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग बात करते हैं यहाँ पर Navy MR के अंदर बात करते हैं, ठीक है। एमआर के अंदर बात करते हैं, पचास नंबर का पेपर होगा मेरे भाई। पचास में आप लोगों को कम से कम जो टारगेट लेकर चलना है मेरे भाई कितना का, पचास में पैंतीस का टारगेट लेकर चलना, ठीक है। पैंतीस का टारगेट लेके चलोगे आप लोग का जो ऑनलाइन Exam होगा फर्स्ट स्टेज जिससे बोलते हैं हम लोग, ठीक है, वो आराम से आप लोग का क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो पास होने के लिए कम से कम आप लोग को पैंतीस नंबर लाना है एमआर वालों कैंडिडेट के लिए, ये बता रहा हूँ जिनके पास एक चीज़ नहीं है, वो मैं अंत में बताऊँगा क्या चीज़ नहीं है, ठीक है। दूसरा चीज़ अगर बात करते हैं तो इसमें सेक्शन वाइज पास होना पड़ता है, ठीक है। ए सेक्शन होगा, बी सेक्शन होगा। सेक्शन ए में आप लोग का मैथ साइंस होता है, सेक्शन बी में जनरल अवेयरनेस होता है। सेक्शन ए में आप लोग कम से कम जैसे कि मिनिमम पासिंग मार्क होते हैं उसमें कम से कम आप लोगों को चार नंबर और इसमें भी चार नंबर, टोटल आठ नंबर लाते हो तो आप बस पास हो पाओगे। लेकिन एक कट ऑफ लगता है जिसको मैंने बताया कम से कम पैंतीस आपको लाना चाहिए, तब जाके आप Exam पास हो पाओगे, ठीक है। ये हो गया एमआर वालों के लिए। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा SSR वालों के लिए कि SSR वालों को जिनको Exam देना है मेरे भाई उनके लिए कितना नंबर कम से कम चाहिए। सौ नंबर का आप लोग का पेपर होगा मेरे भाई। सौ नंबर में आप लोगों को कम से कम जो टारगेट लेके चलना है मेरे भाई कितना का, तो वो टारगेट आप लोग का रहेगा मेरे भाई कम से कम आप लोग को पैंत चालीस या पैंतालीस के बीच में, ठीक है, चालीस से पैंतालीस, क्योंकि पेपर पे डिपेंड करता है। पेपर SSR के थोड़ा मॉडरेट भी आ जाते हैं, कभी कभी हार्ड भी आ जाते हैं। ईजी आएगा तो पैंतालीस, नहीं तो नॉर्मल आप लोग चालीस बयालीस तक भी करते हो तो ईजिली आप लोग का आराम से जो मतलब कि शॉर्ट लिस्टेड वाला मेरिट लिस्ट आएगा उसमें आराम से हो जाएगा। यानी कि फर्स्ट स्टेज आप लोग का क्लियर हो जाएगा, स्टेज टू के लिए बुलाया जाएगा। मिनिमम जो पासिंग मार्क इसमें भी रखे गए मेरे भाई, इसमें भी आप लोगों को कभी कभी चार चार नंबर होता है, ठीक है। तो चार चार नंबर चार वो सेक्शन होगा, ठीक है। मैथ होता है और उसके बाद आप लोग का फिजिक्स होता है, फिर आप लोग का यहाँ पर हो जाएगा इंग्लिश हो जाएगा, ठीक है। जनरल अवेयरनेस है तो कम से कम बारह नंबर पे आप लोग का मिनिमम पासिंग मार्क है, लेकिन इस पे पास नहीं हो पाओगे, ठीक है। तो ये है जिनको Exam देना है इतना नंबर लाएंगे तब जाके उनका Exam क्लियर होगा। अब देखो कि हज़ारों बच्चे वो कौन होंगे जिनको बिना Exam दिए ही जो ऑनलाइन Exam होगा, जो फर्स्ट स्टेज होगा वो पास कर पाएंगे, ठीक है, वो क्लियर कर पाएंगे। वो कौन से कैंडिडेट होंगे मेरे भाई, तो वो होंगे मेरे भाई एन वाले कौन होंगे मेरे भाई? एनसीसी कैंडिडेट होंगे, ठीक है। यानी कि जिनके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है और वो फॉर्म फिलअप करते समय एनसीसी का सर्टिफिकेट लगाए होंगे तभी जाके, अगर फॉर्म फिलअप करते समय एनसीसी का सर्टिफिकेट नहीं लगाए तो फिर उनको ये बेनिफिट नहीं मिलेगा। जो लगाए उनके तो बल्ले बल्ले मेरे भाई, उनको ऑनलाइन एग्जाम नहीं देना पड़ेगा। अब एनसीसी में भी बात आता है कि एनसीसी के कौन से सर्टिफिकेट लगाएंगे तब जाके हमें एग्जाम नहीं देना पड़ेगा। तो आपको मैं बता दोस्तों, एनसीसी में तीन सर्टिफिकेट होते हैं, आप लोग को पता होगा, ए होता है, बी होता है और सी होता है। तो आपके पास सी सर्टिफिकेट होना चाहिए मेरे भाई। क्या होना चाहिए? सी सर्टिफिकेट। सी सर्टिफिकेट है आपके पास एनसीसी का, तो Navy MR और SSR का एग्जाम जो है बिना दिए आपको पास कर दिया जाएगा। पिछले बार भी बहुत सारे कैंडिडेट जिनके पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट था उनको ऑनलाइन एग्जाम सेंटर पे तो गए थे, लेकिन वो एग्जाम नहीं दिए। उनको जो वहाँ पर नेवी के ऑफिसर थे, बस उनका जो भी होता है अटेंडेंस अटेंडेंस वो बनवा लिए थे, बस छोड़ दिए थे कि बस हो गया तुम्हारा सब कुछ, तुम बैठे रहो, ठीक है। तो वैसे कैंडिडेट क्या होंगे, सीधा पास होंगे और वो स्टेज टू में गया भी है, उनका रिजल्ट भी आया, ठीक है। ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है, आप लोगों को लग रहा होगा फेक है, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको बिलीव नहीं होता, तो यहाँ पर ऑथेंटिक न्यूज़ देता हूँ जो भी चीज़ होता है। तो जिनके पास एनसीसी के सी सर्टिफिकेट है उनको एग्जाम नहीं देना होगा अगर फॉर्म फिलअप करते समय अगर एनसीसी के सर्टिफिकेट दिए हैं तो, ठीक है। सबसे बड़ी और अच्छी न्यूज़ है एनसीसी वाले कैंडिडेट के लिए, उनको सीधा स्टेज टू में जाने का मौका मिलेगा और स्टेज टू में जो ऑफलाइन एग्जाम होता है वो उनको देना होगा, ठीक है। वो एग्जाम उनको देना है, फर्स्ट वाला एग्जाम उनको माफ कर दिया जाता है। दूसरा चीज़ यहाँ पर समझो कि आप एनसीसी करते हो तो एनसीसी में तीन विंग होते हैं, आप लोगों को पता होना चाहिए। तो आपके मन में ये भी सवाल चल रहा होगा कि सर एनसीसी के कौन से विंग होने चाहिए। एक तो होता है आर्मी वाला होता है, ठीक है, एक होता है आप लोग का नेवी वाला होता है और एक होता है एयरफोर्स वाला। तो आपके मन में चल रहा होगा कि सर नेवी वाला ही हमारे पास सर्टिफिकेट होगा तब जाके छूट मिलेगा, या इनमें से कोई भी सर्टिफिकेट होगा तो हमें छूट मिल जाएगा। तो मैंने बात किया, बहुत ऐसे कैंडिडेट थे जो कि आर्मी वाले एनसीसी कर रखे थे। आर्मी वाले बहुत सारे बच्चे करते हैं क्योंकि आर्मी वाले हर स्टेट में मतलब कि अवेलेबल तो होते हैं, लेकिन वो बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में जो होते हैं ना अवेलेबल होते हैं। लेकिन एयरफोर्स नेवी हर स्टेट में होते हैं, लेकिन बहुत कम ऐसे डिस्ट्रिक्ट होते हैं जहां अवेलेबल होते हैं, होते तो हैं लेकिन बहुत कम उनका ब्रांच होता है। तो इसीलिए क्या होता है, आर्मी वाले करते हैं। तो आर्मी वाले जो बंदे कर रखे थे तो उनको तो बेनिफिट मिला। कहने का मतलब यह है कि आपने आर्मी, एयरफोर्स या नेवी विंग, इनमें से किसी भी विंग से आपने एनसीसी के सी सर्टिफिकेट आपने प्राप्त किया है मेरे भाई, तो आपको एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा एग्जाम पास कर जाओगे, ठीक है। आपको सीधा स्टेज टू की तैयारी करनी चाहिए और आपको स्टेज टू में आप लोग का क्या होगा, अच्छा प्रदर्शन करना पड़ेगा, तब जाके आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ऐसे जो होंगे जिनके पास एनसीसी के सी सर्टिफिकेट है वो हज़ारों बच्चे होंगे, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि मेरे भाई ज़रूरी नहीं कि मेरे भाई एनसीसी के जिनके पास सर्टिफिकेट है, ठीक है, वो एमआर के अंदर ही हो, ठीक है। एसएसआर में 2000 के लगभग फॉर्म है, लाखों में फॉर्म डाले तो हज़ार वाले बंदे तो आराम से मिल जाएंगे, एमआर और एसएसआर दोनों मिला के मैं बोल रहा हूँ, ठीक है, ऐसे नहीं बोल रहा हूँ एक ही में।
दोनों मिलाकर आराम से हज़ार कैंडिडेट पड़ जाएंगे, तो उन सब का रिजल्ट होगा मेरे भाई। अब देखो कि उनका मेडिकल बाद में पता नहीं मेडिकल में आउट होते हैं या फिजिकल में आउट होते हैं कि एक सेकेंड एग्जाम में आउट होते हैं, वो सब सीन तो बात का, लेकिन फर्स्ट स्टेज में उनको कोई भी एग्जाम देना नहीं पड़ेगा, बिना एग्जाम के वो पास हो जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए मैंने बताया कि जिनके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है वो उनको एग्जाम नहीं देना, बिना एग्जाम के पास हो जाएंगे। जिनके पास एनसीसी सर्टिफिकेट मतलब कि नहीं है उनको एग्जाम देना पड़ेगा, है तो नहीं देना पड़ेगा, अगर जिनके पास नहीं तो बता ही दिया कितना नंबर लाना पड़ेगा तब जाके आप लोग पास हो गए, ठीक है। तो I hope कि सारे डाउट मैंने क्लियर कर दिए हैं। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कुछ भी डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछेगा। और इंडियन Navy MR और SSR का कंटिन्यू क्लास चल रहा है, प्लेलिस्ट बना रखा हूँ, जाओ प्लेलिस्ट में बहुत सारे क्लास पड़े हुए हैं, देखना, आप लोग को बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे। और अभी हम एक हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन का मैं सोच रहा हूँ कि आप लोग के साथ लेकर आऊँ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जीके के, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और आपके एग्जाम में लड़ेंगे। बहुत सारे बच्चे पढ़ के पास हुए, बस एक से दो दिन के अंदर आप लोग को मैं बता दूंगा चैनल पे और टेलीग्राम पे भी बता दूंगा, तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उसके लिए बस कुछ चार्जेस रख, रखे जाएंगे जो कि उसी दिन मैं बताऊंगा, जो भी इंटरेस्टेड होंगे वो ले सकते हैं, ठीक है। तो बस आप लोग हमारे साथ बने रहिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए। बाकी हम मिलते हैं दोस्तों एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।